Hello everyone, welcome to SK tutorial. आज के इस ओरिएंटेशन क्लास में आप सभी का स्वागत है। साथ ही साथ SK TUTORIAL के पेड बैच के प्लेटफॉर्म पर भी आपका स्वागत है। आज के इस एपिसोड में हम लोग डिटेल में समझेंगे NFL यानी कि नेशनल Fertilizers Limited और HURL में अगर आपका बैकग्राउंड B.SC का रहा है, अगर आपका बैकग्राउंड Chemical Engineering का रहा है, तो क्या रहनी चाहिए आपके प्रिपरेशन के परफेक्ट स्ट्रेटेजी, इसको बहुत ही डिटेल में आज के इस एपिसोड में हम लोग बात करने वाले हैं। तो पूरा लास्ट तक बने रहिएगा इस ओरिएंटेशन क्लास में। और कैसे कैसे आप सभी के क्लासेस होंगे, क्या रहेंगे स्केड्यूल, आपको कैसे पढ़ाई करनी है इस बीच में, इन सभी चीजों के बारे में परफेक्ट स्ट्रेटेजी के बारे में मैं बातें करने वाला हूं डिटेल में। साथ ही साथ बहुत कंफ्यूजन है कि B.SC और Chemical Engineering के क्वेश्चन पेपर Same आऐंगे एग्जामिनेशंस में या डिफरेंट आएंगे, इसके बारे में भी मैं बातें करूंगा डिटेल में आप सभी के साथ। तो पूरा बने रहिएगा इस पूरा ओरिएंटेशन क्लास में लास्ट तक, अगर आप रियल में फायदा लेना चाहते हैं तो। तो दोस्तों चलिए आज के इस क्लास के सफर की शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं दोनों का नोटिफिकेशंस रिलीज हुआ है। एक आपका नोटिफिकेशंस है NFL का और दूसरा नोटिफिकेशंस रिलीज हुआ है HURL का। दोनों ही एग्जामिनेशंस में बेसिकली B.SC और Chemical Engineering वाले कैंडिडेट एलिजिबल हैं, यानी कि डिप्लोमा इन केमिकल वाले कैंडिडेट एलिजिबल हैं। इसमें भी सेम एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस है, ये आप सभी दोस्तों को पता है। अब और भी खुशी की बात यह है कि इस दोनों एग्जामिनेशंस का exam pattern भी सेम है, यानी कि एग्जामिनेशंस पैटर्न की बात करें तो टोटल क्वेश्चन जो एग्जामिनेशंस में पूछे जाएंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चन रहेंगे 150 क्वेश्चन, जिसमें से कि B.SC या फिर कह लीजिए Chemical Engineering यानी कि टेक्निकल क्वेश्चंस को अगर मैं बात करूं, केमिकल का या टेक्निकल क्वेश्चंस की अगर मैं बात करूं तो <clears throat> ये 100 क्वेश्चंस रहेंगे। और नॉन टेक्निकल पार्ट जो रहेगा आप सभी के लिए बेसिकली इसमें 50 क्वेश्चंस रहेंगे। और ये जो नॉन टेक्निकल आप लोग देख रहे हैं, इस नॉन टेक्निकल में आपका बेसिकली मैथ्स भी आपसे पूछा जाएगा, यानी जिसको हम लोग जनरल एप्टीट्यूड बोलेंगे, जिसमें खास तौर पे अरिथमेटिक वाला सेक्शंस ज्यादातर देखने को मिलेगा। अगर किसी भी कैंडिडेट का अरिथमेटिक सेक्शन स्ट्रांग है तो उसके लिए बेसिकली नॉन टेक्निकल में बहुत दिक्कत नहीं आएगी। इसके बाद रीजनिंग आपसे पूछे जाएंगे। रीजनिंग के साथ साथ आपसे जो है बेसिकली यहाँ पर जनरल इंग्लिश पूछे जाएंगे, है ना। जनरल इंग्लिश के बाद आपका जनरल नॉलेज कह लीजिए या फिर जनरल साइंस कह लीजिए या करंट अफेयर्स कह लीजिए, इतना चीजों को आपको प्रिपेयर करना है। मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन कैसा रहेगा ध्यान से देखिएगा। 15 मार्क्स के रीजनिंग, 15 मार्क्स के मैथ, 30 मार्क्स हो गए, और 10 मार्क्स के आपका जनरल इंग्लिश, 10 मार्क्स के ये, इस तरह से मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा 50 क्वेश्चंस के लिए। एक क्वेश्चन एक मार्क्स के रहेंगे। अब बात करते हैं हम लोग मेन यहाँ पर देखिए एग्जाम का जो syllabus है, एग्जाम का जो पैटर्न है, जो NFL का है वही HURL का भी है। तो अगर आप एक साथ प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आपका एक साथ भी प्रिपरेशन किया जा सकता है। अच्छा, एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग और अच्छी बात इस यही है आप सभी के लिए कि इस दोनों ही एग्जामिनेशंस में नो निगेटिव मार्किंग, यानी कि निगेटिव मार्किंग दोनों में से किसी भी एग्जामिनेशंस में नहीं है, जो कि एक तरह से खुशी का बात है उन बच्चों के लिए जो कुछ क्वेश्चंस में तुक्का लगाएंगे और उसका मार्क्स नहीं कटेगा, जो पढ़ के गए हैं और कुछ रेयरेस्ट क्वेश्चंस ऐसे मिलेंगे जो जिसको कि बनाना पॉसिबल नहीं है या टफ क्वेश्चंस है, तो उस तरह के क्वेश्चंस में आप तुक्का लगेंगे तो निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। तो ये उन तरह सभी के तरह के कैंडिडेट के लिए अच्छा है। ऐसे कोई चाहेगा कि सभी क्वेश्चन में तुक्का लगा करके सक्सेस हो जाए तो वो तो थोड़ा सा मुश्किल रहती है, क्योंकि हर एक कैंडिडेट पढ़ के जाता है किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशंस में। ठीक है दोस्तों, तो अब एग्जामिनेशन पैटर्न को आप लोग समझ गए, बेसिकली क्वेश्चंस कितने कितने आएंगे ये चीजें समझ में आ गई होगी। अब मेन मुद्दा है आप सभी के लिए और मेन कंफ्यूजन है कि सर B.SC और Chemical Engineering दोनों के लिए क्या पढ़ना होगा, कैसे पढ़ना होगा, इसके बारे में मैं रणनीति बता देता हूं और दोनों में क्या डिफरेंसेस है। देखिए दोस्तों, B.SC अगर आपका है एजुकेशनल बैकग्राउंड और B.SC के बेसिस पे आपने Junior Engineering Assistant PRODUCTION के लिए फॉर्म को अप्लाई किया है, वेट ए मिनट, आपने PRODUCTION के लिए फॉर्म को अप्लाई किया है, ठीक है, या फिर या फिर आपने डीईटी यानी कि HURL में डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग के पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है, तो बेसिकली B.SC में जो syllabus रहेंगे वो आपका मुख्य रूप से केमिस्ट्री रहेंगे। केमिस्ट्री ज्यादातर क्वेश्चन केमिस्ट्री से रहेंगे, इसके बाद फिजिक्स रहेंगे और फिजिक्स के बाद रहेंगे मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स जो रहेंगे वो आपका इलेवेंथ ट्वेल्थ के लेवल का रहेगा, eleventh and class twelfth level का। इसके लिए मैथ्स और फिजिक्स के लिए कोई आपको स्पेशल अटेंशन दे करके बहुत ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है। क्यों नहीं है, इसके पीछे रीजन ये है क्योंकि NFL वाले या फिर HURL वाले वो लोग फिजिक्स केमिस्ट्री के एक्सपर्ट को नहीं ढूंढ रहे हैं, वो केमिकल के एक्सपर्ट को ढूंढ रहे हैं। क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं NFL और HURL दोनों ही कंपनी जो है ये फर्टिलाइजर्स प्रोड्यूसिंग कंपनी है, या फिर कह सकते हैं खाद जो होता है यूरिया अमोनिया ये सब प्रोड्यूस करता है, केमिकल प्रोड्यूसिंग कंपनी है, तो केमिकल वाले स्टूडेंट को ये ज्यादा प्रेफर करेंगे। तो फिजिक्स केमिस्ट्री जस्ट थोड़ा बहुत नॉलेज चेक करने के लिए पूछेंगे, लेकिन उसको आप लोग बहुत ज्यादा डेडिकेटेड वे में प्रिपरेशन आप लोगों को करने की जरूरत नहीं है। इसको आप लोग जनरल साइंस की तरह पढ़ सकते हैं, जनरल मैथ की तरह पढ़ सकते हैं। अगर मैथ की भी मैं बात करूं तो बहुत बेसिक सा क्वेश्चन आता है, प्लेन इक्वेशंस ऑफ प्लेन का, distance between the two parallel स्ट्रेट लाइन के बीच का जो डिस्टेंस होगा वो फाइंड करने के लिए, या स्ट्रेट लाइन के इक्वेशंस के लिए कुछ इक्वेशंस वगैरह सब क्वेश्चन आ जाते हैं, मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाते हैं। तो बेसिक लेवल के क्वेश्चंस आते हैं, वो लोग आप वो सब चीजें आप लोग भी सॉल्व कर लेंगे। ऐसे हम लोग देखेंगे टेक्निकल सब्जेक्ट कंप्लीट होने के बाद मैथ्स और फिजिक्स। फिजिक्स के क्लासेस तो डेली जो है आठ बजे रात में आप सभी के लिए अपलोड हो रहे हैं, आठ बजे रात में। इसको मैं अच्छे से थोड़ा सा लिख देता हूं। तो फिजिक्स के क्लासेस के लिए तो आपको ज्यादा नहीं सोचनी है, है ना। अगर आप बैच में इनरोलमेंट ले चुके हैं तो फिजिक्स के क्लासेस जो हैं डेली आठ बजे रात में अपलोड हो रही है, रिकॉर्डेड ही है, लेकिन वो क्लासेस डेली आप सभी को आठ बजे मिल रहे हैं नए नए क्लासेस, तो उसको आप लोग देखते रहिएगा। मैथ्स के लिए कोई स्पेशल डेडिकेशन की जरूरत नहीं है, टाइम बचेगा तो उसको भी हम लोग पढ़ेंगे। अब बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पर केमिस्ट्री का। केमिस्ट्री का सबसे ज्यादा वेटेज रहने वाला है, ध्यान से सुन लीजिए, इसीलिए यहाँ पर केमिस्ट्री को आपको ज्यादा अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। तो केमिस्ट्री में आपका जो syllabus है, syllabus के अकॉर्डिंगली पढ़ना है। अब दोस्तों इसका कोई देखिए ना ही NFL का और ना ही HURL का, ठीक है, B.SC वालों के लिए और Chemical Engineering वालों किसी के लिए भी ऑफिशियल जो syllabus होती है उसको रिलीज अभी तक नहीं की गई है, ठीक है। ऑफिशियल syllabus जो है अभी तक आउट नहीं हुआ है। ये जो syllabus है जिसके आधार पर मैं पढ़ाने वाला हूं आप सभी को, ये हमारे basically previous year question paper के एनालिसिस या फिर कह सकते हैं एक एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस के बेसिस पर जो syllabus हो सकती है स्टैंडर्ड में, उसको हमने और हमारी एक्सपर्ट टीम ने मिलकर के क्रिएट की है, जो कि आपके एग्जामिनेशंस के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। एक टेंटेटिव syllabus है ये, जो भी चीजें हैं मैं क्लियर कट आप सभी से ट्रांसपेरेंट वे में बातें करना चाहता हूं, ताकि आप लोग जो है एकदम अच्छे से ट्रस्ट के साथ अच्छे से प्रिपरेशन कर सकें हमारे साथ है। तो ये ऑफिशियल syllabus कोई भी रिलीज अभी नहीं की गई है, लेकिन एक टेंटेटिव यही syllabus रहेंगे अगर रिलीज किए भी जाएंगे इन फ्यूचर तो। अब किए जाएंगे कि नहीं किए जाएंगे ये हमें अभी पता नहीं है, ठीक है। तो ये चीजें समझ में आ गई। तो Chemical Engineering के लिए केमिस्ट्री को ज्यादा आपको फोकस करके पढ़नी है। जो भी टॉपिक है केमिस्ट्री के वो B.SC लेवल के होंगे, है ना। पहले कुछ इंट्रोडक्शंस के क्लासेस आप सभी को कराए जाएंगे ताकि बेसिक केमिस्ट्री को आप लोग पहले समझ सकें। इसके बाद हम लोग धीरे धीरे केमिस्ट्री के लेवल को अप करेंगे और एग्जामिनेशन लेवल तक लेकर के जाएंगे, ठीक है दोस्तों। यहां तक उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। अब यहाँ पर जो है अलग से बात कर लेते हैं थोड़ा सा Chemical Engineering वाले बच्चों के लिए। Chemical Engineering वाले बच्चों के लिए जो है ना मैंने कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक को रखा है, ठीक है। पूरा लास्ट तक बने रहिएगा, चाहे आप B.SC वाले स्टूडेंट हो या फिर Chemical Engineering वाले, हर एक वीडियोज के एक एक सेकंड में एक एक कह सकते हैं कि सेगमेंट में मैं कुछ नया इंफॉर्मेशन देने जा रहा हूं और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। बिना ओरिएंटेशन क्लास को किए अगर आप दूसरे सब क्लासेस में इंटर करते हैं उतना effectively आप चीजों को नहीं हैंडल कर पाएंगे जितना करनी चाहिए आपको, ठीक है। इसीलिए पूरा ओरिएंटेशन क्लास को अच्छे से देखिए, ये एक इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ठीक है दोस्तों। Chemical Engineering की अगर मैं बातें करूं तो इसमें हम लोग जो पढ़ने वाले हैं mass and heat transfer, मास एंड हीट ट्रांसफर, ठीक है, ट्रांसफर फटाफट से मैं इन शॉर्ट syllabus लिख देता हूं। इसके बाद हम लोग पढ़ने वाले हैं फ्लूइड मैकेनिक्स के बारे में, फ्लूइड मैकेनिक्स, मैकेनिक्स के बारे में। इसके बाद फ्लूइड मैकेनिक्स के बाद केमिकल थर्मोडायनामिक्स के बारे में, केमिकल थर्मोडायनामिक्स, थर्मोडायनामिक्स, डायनामिक्स के बारे में। इसके बाद अगर मैं बात करूं यहां पर दोस्तों, ठीक है, तो नेक्स्ट जो है केमिकल थर्मोडायनामिक्स के बारे में, इसके बाद प्रोसेस कैलकुलेशन के बारे में, प्रोसेस कैलकुलेशन, कैलकुलेशन के बारे में। इसके बाद दोस्तों unit operations, unit operation, unit operation. इसके बाद दोस्तों chemical reaction engineering, chemical reaction, reaction engineering. ये सभी जो टॉपिक है, ये सभी टॉपिक Chemical Engineering वाले कैंडिडेट को पढ़ना है। अब इसमें से ध्यान से समझिएगा अच्छे से बातों को मेरा, ठीक है, कि जो यहाँ पर क्लासेस है आपको SK TUTORIAL ऐप पर हीट ट्रांसफर, मास ट्रांसफर के ऑलरेडी रिकॉर्डेड क्लासेस अपलोड हो चुके हैं। आप चाहें तो उसको देख करके भी प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि कंटेंट Same रहता है, टेक्निकल चीजें हैं, कंटेंट Same रहता है। ऐसा नहीं है कि अलग-अलग एग्जामिनेशंस के लिए अलग-अलग तरीका से पढ़ेंगे। हाँ, वो बात अलग है, अलग-अलग एग्जामिनेशंस के previous year question पेपर को कर सकते हैं, वो डिफरेंट होता है। तो HURL और NFL का previous year question पेपर जो होंगे इस टॉपिक का, इसके लिए मैं अलग से सेशन लेकर के आ जाऊंगा। लेकिन आप लोग क्या करिए तब तक जो है मास ट्रांसफर और हीट ट्रांसफर टॉपिक के जो रिकॉर्डेड लेक्चर हैं उसको देख लीजिए, इसके लाइव सेशंस नहीं होंगे। अब फ्लूइड मैकेनिक्स के लाइव सेशंस होंगे क्योंकि इसके रिकॉर्डेड क्लासेस हमारे कोर्स में अवेलेबल नहीं है, तो इसके जो होंगे लाइव क्लासेस होंगे, आप लोग लाइव क्लासेस में जुड़ेंगे सभी कोई। दोनों के लाइव क्लासेस के टाइमिंग को भी मैं बताने वाला हूं, दोनों ही बैकग्राउंड वाले बच्चों के लिए अलग-अलग रहने वाला है। केमिकल थर्मोडायनामिक्स के भी लाइव क्लासेस होंगे, प्रोसेस कैलकुलेशन के थर्मोडायनामिक्स इसके इंस्ट्रूमेंटेशन एंड प्रोसेस कंट्रोल के ऑलरेडी क्लासेस रिकॉर्डेड फॉर्मेट में अपलोड हैं, इसको आप लोग देखिए। अभी 5 से 6 क्लास रिकॉर्डेड फॉर्मेट में अपलोड है, रिकॉर्डेड, ठीक है। और इसके जो क्लासेस हैं, ठीक है, लाइव क्लासेस आने वाले हैं, रिमेनिंग क्लासेस उसको आपको देखनी है। दोस्तों I think आपको स्क्रीन पूरा अच्छे से विजिबल नहीं हो रहा होगा, इसीलिए मैं कुछ सेकंड के लिए अपने आप को हाइड कर लेता हूं ताकि आपको स्क्रीन प्रॉपर वे में दिख सके, ठीक है। तो प्रोसेस कंट्रोल एंड यहाँ पर जो है basically, um, instrumentation and process control होता है बेसिकली इस सब्जेक्ट का पूरा नाम। इसका जो है रिकॉर्डेड और लाइव क्लासेस दोनों देखने को मिलेंगे। यूनिट ऑपरेशंस के आपको लाइव क्लासेस देखने को मिलेंगे और केमिकल रिएक्शन इंजीनियरिंग के ये रिकॉर्डेड क्लासेस अपलोड किए जा चुके हैं।
I think अगर नहीं है रिकॉर्डेड अपलोड आई तो एक बार चेक कर लूंगा मैं, अगर रिकॉर्डेड नहीं है तो इसकी भी क्लासेस क्या होंगे, लाइव क्लासेस होंगे। तो जिस भी क्लास के क्लासेस के सामने में हमने बोला है कि लाइव क्लासेस होंगे, ये सभी टॉपिक पे लाइव क्लासेस होंगे। और जिसको हमने बोला है कि रिकॉर्डेड आप देखेंगे, रिकॉर्डेड उसको आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। ये चीजें समझ में आ गई Chemical Engineering वाले कैंडिडेट के लिए। अब बात कर लेते हैं हम लोग कि यहाँ पर क्या क्वेश्चन जो रहेंगे दोनों ही बेसिकली बैकग्राउंड वाले कैंडिडेट के लिए क्या सेपरेट क्वेश्चंस रहेंगे या फिर डिफरेंट क्वेश्चंस रहेंगे। तो देखिए दोस्तों, ऐसे तो और सब जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस में जितने भी वैकेंसीज आते हैं उसमें रूल भी कहता है, और, और सब एग्जामिनेशंस की अगर मैं बातें करूं तो वहां पर जो है ना B.SC वाले कैंडिडेट के लिए, B.SC वाले कैंडिडेट के लिए और केमिकल वाले कैंडिडेट के लिए, ठीक है, दोनों के लिए क्वेश्चन जो बनते हैं सेपरेट क्वेश्चन बनते हैं। कैसा क्वेश्चन बनते हैं? सेपरेट क्वेश्चन बनते हैं, यानी B.SC वालों के लिए अलग और केमिकल वालों के लिए अलग, ठीक है। तो रूल तो यही कहता है कि सेपरेट सेपरेट क्वेश्चन बनना चाहिए, और यही वास्तविकता में शोभा भी देता है, क्योंकि B.SC वाले कैंडिडेट से Chemical Engineering के क्वेश्चन पूछेंगे तो ये तो फिर अनफेयर है ना, और Chemical Engineering वाले क्वेश्चन से B.SC का क्वेश्चन पूछने लगेंगे तो ये भी अनफेयर है। तो कुल मिलाकर के सेपरेट क्वेश्चन आने चाहिए, ठीक है। लेकिन दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस में वैकेंसी आता है, तो जब वो नहीं बताते हैं इस चीज को क्लियरली कि हम B.SC के क्वेश्चन को सेपरेट देंगे और Chemical Engineering के क्वेश्चन सेपरेट देंगे, तो कभी-कभी ये लोग यूनिवर्सल पेपर रेडी कर लेते हैं। यूनिवर्सल पेपर का मतलब क्या हुआ? यूनिवर्सल पेपर मतलब कह लीजिए जनरलाइज्ड पेपर। कैसा पेपर? जनरलाइज्ड पेपर को वो लोग रेडी कर लेते हैं। मतलब इस पेपर में ऐसा क्वेश्चन रहता है जो Chemical Engineering वाले भी आंसर दे सके और जो B.SC वाले क्वेश्चन कैंडिडेट भी आंसर दे सके, यानी कि कॉमन कॉमन क्वेश्चंस पूछते हैं जो कि दोनों ही तरह के बैकग्राउंड वाले कैंडिडेट आंसर दे सके। तो इस चीजों का क्लियरिटी अभी ऑफिशियली नहीं है, इस वजह से बेसिकली इस तरह का डिलेमा है, इस तरह का कंफ्यूजन है। तो अब इस तरह के कंफ्यूजन में आपको तैयारी कैसे करनी चाहिए, क्या B.SC के syllabus को ही सिर्फ फोकस करनी चाहिए या Chemical Engineering को भी ध्यान में देखते रखना चाहिए, इस चीजों के बारे में बातें करेंगे। दोस्तों जैसा कि हमने कहा कि यूनिवर्सल पेपर अगर, अगर ये दोनों पोस्ट के लिए दोनों ही एजुकेशनल बैकग्राउंड के हिसाब से वो एक ही क्वेश्चन पेपर को सेट करते हैं तो यूनिवर्सल पेपर रेडी की जाएगी, और अगर यूनिवर्सल या जनरलाइज्ड पेपर आए तो उस सिचुएशन में क्वेश्चन के लेवल क्या रहेंगे, डाउन रहेंगे, क्वेश्चन के आप आंसर दे पाएंगे। लेकिन दोस्तों आप सभी के लिए सबसे बेस्ट रिकमेंडेशन मेरा ये है कि अब अगर आपका B.SC बैकग्राउंड है तो आप सभी के लिए सबसे अच्छा और बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। आप अच्छे जगह पे, अच्छे प्लेटफॉर्म पे आए हैं पढ़ने के लिए। यहाँ पर B.SC वाले कैंडिडेट केमिकल के भी कुछ टॉपिक के क्लासेस देखेंगे। कौन कौन से टॉपिक के देखेंगे वो भी मैं बताऊंगा। और Chemical Engineering वाले बच्चे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ भी थोड़ा बहुत देखेंगे। कौन कौन से टॉपिक पे वो भी बातें करूंगा अभी। तो कुल मिलाकर के इस वजह से हमने जो है B.SC और Chemical Engineering वालों के लिए सेपरेट बैच नहीं बनाया। मैं चाहता तो टीम को बोल करके B.SC वालों के लिए अलग से बैच बनवाता Junior Engineering Assistant PRODUCTION के लिए, और Chemical Engineering वालों के लिए अलग से बैच बनवा देता, लेकिन ऐसा हमने नहीं किया। एक ही बैच में रहे ताकि वो B.SC के भी कंटेंट को देख सके, केमिकल के भी कंटेंट को देख सके। क्योंकि अगर ऐसा रेयर केस में वो लोग करते हैं तो बेसिकली आप लोगों को ऐसा नहीं लगे कि ओह ये एक ऐसा पेपर आ गया, समझ रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों आप सभी लोगों से बेसिकली यही रिक्वेस्ट रहेगी कि बेसिकली आप सभी लोग जो है यहाँ पर हर तरह से तैयार रहेंगे, समझ रहे हैं बात को। अब यहाँ पर जो है बेसिकली मैं बात करना चाह रहा हूं अब आप सभी से कि सब्जेक्ट के बारे में बातें कर लिया है हमने। अब B.SC वाले कैंडिडेट जो है कौन-कौन से टॉपिक को पढ़ सकते हैं अगर बेसिकली वो syllabus को कंप्लीट करते जाते हैं तो, ठीक है। देखिए B.SC वाले कैंडिडेट कुछ कुछ टॉपिक को पढ़ सकते हैं, जैसे कि mass transfer and heat transfer के रिकॉर्डेड लेक्चर्स को देख सकते हैं, ठीक है। इधर का केमिस्ट्री का तो रोज क्लासेस चलेंगे ही, फ्लूइड मैकेनिक्स के इधर के जितने भी आपको टाइम मिले ना ये सब लेक्चर्स को भी एक बार देख लीजिएगा सरसरी निगाहों से, ठीक है। और इधर भी देख लीजिएगा। और अगर क्लासेस देखने में आपको ज्यादा समय लगता है तो आप लोग को जो है ना सैंपल पेपर या मॉक टेस्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है अपलोड किए जाएंगे, एमसीक्यू के बुकलेट अपलोड किए जाएंगे कुछ दिन के बाद जब एग्जामिनेशन के डेट वगैरह सब आ जाएंगे तो, तो उसको एटलीस्ट बढ़िया से पी जाइएगा। पी जाने का मतलब क्या है, एकदम हर क्वेश्चन का आंसर आपके मुंह पे होना चाहिए, इतना प्रैक्टिस कर लीजिएगा। सैंपल पेपर और प्रैक्टिस सेट ये मैं प्रोवाइड करने वाला हूं आप सभी को। सैंपल पेपर उसके क्वेश्चन को करना है अच्छे से टॉपिक वाइज, चाहे वो केमिस्ट्री का हो चाहे फिजिक्स, फिजिक्स का तो कम क्वेश्चन ही रहेंगे, मैथ के भी कम क्वेश्चन, मेन केमिस्ट्री को ज्यादा स्ट्रॉन्ग करना है हम लोगों को, ठीक है। और Chemical Engineering वालों के लिए टॉपिक वाइज ऑलरेडी अपलोड है सैंपल पेपर आईओसीएल का, उसको देख लीजिए। अब दोस्तों मैं यहां पर बात करने वाला हूं एक और इंपॉर्टेंट बात, इसको ध्यान से सुनिएगा। HURL वाला कैंडिडेट इसको ध्यान से सुनिएगा, जिन्होंने भी HURL का फॉर्म भरा है। देखिए HURL जो है ये आईओसीएल और सीआईएल और भी बहुत सारे जो है ना बेसिकली यूनि और सब बहुत सारे जो इस तरह के फर्टिलाइजर्स कंपनी है या फिर इस तरह के आईओसीएल और सीआईएल टाइप का कंपनी है, सभी का ये ज्वाइंट वेंचर है HURL।
और अभी जस्ट आईओसीएल में एग्जामिनेशन हुए हैं Junior Engineering Assistant PRODUCTION का, और उसमें जो क्वेश्चन आए थे B.SC और junior engineer PRODUCTION Chemical Engineering वालों का, दोनों का क्वेश्चन यूनिवर्सल पेपर रेडी किया गया था। इसीलिए HURL वाला में हाई चांस लग रहा है कि क्वेश्चन जो होंगे HURL के लिए यूनिवर्सल पेपर रेडी होंगे। तो इसके लिए आप तैयार रहिएगा। पहले तो आपको फोकस फुल करना है B.SC के syllabus को पढ़ने में, और सरसरी निगाहों से ऊपर ऊपर से आपको ध्यान Chemical Engineering के syllabus पे भी रखनी है थोड़ा थोड़ा, ये मैं कहना चाह रहा हूं। और NFL वालों के लिए थोड़ा सा चांसेस ज्यादा है कि क्वेश्चन सेपरेट आएंगे, तो ये एक अच्छी बातें हैं। NFL एग्जामिनेशंस का अगर आप सिर्फ फॉर्म को फिलअप किए हैं तो आप सेपरेटली B.SC पे ज्यादा फोकस करिए, और अगर आपने HURL का फॉर्म को फिलअप किया है तो आप Chemical Engineering के भी कुछ कुछ सब्जेक्ट, कुछ कुछ टॉपिक, कुछ कुछ इसके, um, syllabus को बेसिकली फोकस करिए, देखिए उसको भी, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं क्लास टाइम के बारे में। क्लास टाइम क्या-क्या रहने वाला है, ठीक है। आप लोगों का क्लास कब कब होंगे और डेली होंगे अब से लाइव क्लासेस आप सभी का। डेली लाइव क्लास का टाइमिंग क्या रहने वाला है ध्यान से नोट कर लीजिएगा। आप लोग B.SC वाले कैंडिडेट के लिए दो टाइम क्लासेस होंगे। एक बार जो है सुबह में बेसिकली दस, बेसिकली नौ बजकर पंद्रह मिनट से क्लासेस शुरू होंगे। नौ बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के बेसिकली ऑन एवरेज वन आवर के क्लासेस होंगे, कभी-कभी क्लासेस ज्यादा भी हो सकते हैं, तो ठीक है। तो एक राउंड ऑफ करके मैं मान लेता हूं कि साढ़े दस बजे तक क्लासेस होंगे डेली सुबह में, मॉर्निंग में, ठीक है। डेली मॉर्निंग में एक घंटा के अप्रॉक्स में क्लासेस होंगे, ठीक है दोस्तों। साढ़े नौ पंद्रह से लेकर के दस, साढ़े दस बजे तक B.SC वालों के लिए। और इस समय मैं पढ़ाने वाला हूं आप सभी को केमिस्ट्री। क्या पढ़ाने वाला हूं? केमिस्ट्री। और दूसरा जो क्लासेस होंगे आप सभी का रात में आठ बजे, कितना बजे? रात में आठ बजे पीएम टू, यहां पर लिख सकते हैं नौ बजे तक। कितना बजे तक? नौ बजे तक। ये होगा आपका इवनिंग में कह लीजिए या फिर नाइट में, जो आपको सही लगे। यहाँ इस वक्त आप लोग फिजिक्स पढ़ेंगे, जो कि रिकॉर्डेड लेक्चर्स डेली आप लोगों को अपलोड होंगे इस टाइम पे, तो आप लोग उस वक्त देख सकते हैं क्लासेस को डेली, और इस रूटीन को फॉलो करिएगा, ठीक है दोस्तों। ये हो गया B.SC वाले कैंडिडेट के लिए क्लास टाइम। अब बात कर लेते हैं Chemical Engineering वाले स्टूडेंट के लिए क्लास टाइम। Chemical Engineering वाले स्टूडेंट के लिए चूंकि ऑलरेडी कुछ कुछ क्लासेस रिकॉर्डेड भी अपलोड हैं, इसीलिए टॉपिक जो होता है कम है आप सभी को पढ़ाना, ठीक है। लेकिन जो भी टॉपिक है लेंदी है, तो जो भी है उसको पढ़ाना है, तो इसीलिए आपका जो क्लास टाइमिंग रखी गई है वो बेसिकली दोपहर में तीन बजे से लेकर के, दोपहर में तीन बजे से लेकर के बेसिकली आपका क्लासेस जो होंगे वो चार बजे तक होंगे। कितने? साढ़े चार तक होंगे, बेसिकली साढ़े चार तक, डेढ़ घंटा का आपका क्लासेस होंगे पर डे, ठीक है। इवनिंग लिख लीजिए इसको, इवनिंग में, ठीक है। तो आपका साढ़े मतलब तीन बजे से क्लासेस स्टार्ट होंगे, साढ़े चार बजे तक क्लासेस चलेंगे Chemical Engineering वालों के लिए।
और ये लाइव क्लासेस होंगे, इसमें आप लोग इंटरेक्ट कर सकते हैं। तो ठीक है, और जो भी सब्जेक्ट क्लासेस स्टार्ट होंगे वो स्केड्यूल में लाइव क्लासेस सेक्शन में जाएंगे, स्केड्यूल में आपको दिख जाएगा टॉपिक वाइज। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करते हैं यहां तक चीजें आप सभी को समझ में आ गई होगी, किसी भी तरह का डाउट क्वेश्चन कंफ्यूजन नहीं रहा होगा। ठीक है, तो केमिकल वालों के लिए ऑलरेडी चूंकि क्लासेस रिकॉर्डेड में अपलोड हैं, इसीलिए इसको दो टाइम जो है क्लासेस को अम, करने की जरूरत नहीं है। लाइव क्लासेस डेढ़ घंटा का चलेंगे आप सभी के लिए, Chemical Engineering वालों के लिए, और B.SC वालों के लिए दो टाइम यही है। और इसमें आप लोग डेली जो है क्लासेस को अटेंड करेंगे और क्लासेस को अटेंड करने के साथ साथ प्रॉपर आप लोग नोट्स बनाएंगे। देखिए दोस्तों, अगर आप लोग प्रॉपर नोट्स बनाते हैं, क्या बोला मैंने, प्रॉपर नोट्स बनाते हैं तो एग्जामिनेशंस के लास्ट मोमेंट में आपको रिवीजन करना बहुत, करने में बहुत सहूलियत रहेगी। रिवीजन करने में क्या रहेगी, बहुत सहूलियत रहेगी। इसीलिए ये एक इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इसको आप सभी को फॉलो करनी है। ठीक है, इतना चीजें करना है। अब क्या, अब एक इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पर जो मैंने बताया था कि B.SC वालों को केमिकल का केमि, बता दिया, केमिकल वालों को केमिस्ट्री के सब जो टॉपिक होंगे क्लासेस, लाइव क्लासेस में, वो केमिस्ट्री वाले लाइव क्लासेस में भी लाइव क्लासेस अटेंड करने के लिए आ सकते हैं, या नहीं तो रिकॉर्डेड में अपलोड देखना चाहते हैं तो रिकॉर्डेड में देख सकते हैं। तो Chemical Engineering वाले कैंडिडेट अगर चाहें तो बेसिकली यहाँ पर जो क्लासेस मॉर्निंग में होंगे नौ बजे से लेकर के नौ पंद्रह से जो शुरू होंगे, नौ पंद्रह से लेकर के साढ़े दस बजे तक वाला में, इस बैच में भी चाहें तो वो आकर के अपना केमिस्ट्री को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं अगर इच्छा हो तो। अब ये मैं ऑप्शनल दे रहा हूं, कंडीशनल नहीं है, नेसेसरी नहीं है, इसमें आए ही Chemical Engineering वाले, ठीक है, क्योंकि आ, पेपर यूनिवर्सल आएंगे या सेपरेट आएंगे इसका अभी भी श्योरिटी किसी भी तरह से ऑफिशियली नहीं है। अगर यूट्यूब पे वीडियोस व्यूज लाने के लिए कोई चैनल वाले बनाते हैं तो वो अलग चीजें हैं, लेकिन ऑफिशियली अभी कोई इसका सेपरेट नोटिस नहीं रिलीज की गई है कि सेपरेट क्वेश्चन आएंगे या यूनिवर्सल या फिर जनरलाइज्ड पेपर आएंगे। ठीक है दोस्तों, तो इस चीजों को आप लोग अच्छे से देख ध्यान से रखिए। और मैं लास्ट में यही कहूंगा आप सभी को, अगर आपका बैकग्राउंड B.SC है तो B.SC syllabus पे ज्यादा फोकस रखिए, अगर आपका Chemical Engineering syllabus है तो Chemical Engineering पे ज्यादा फोकस रखिए, क्योंकि अल्टीमेटली अगर सेपरेट क्वेश्चन आए तो आपका बल्ले बल्ले होने वाला है और हाई चांसेस है कि सेपरेट क्वेश्चन ही आए, और एथिकली भी सही है जब वो सेपरेट क्वेश्चन बनाएंगे तो, ठीक है। लेकिन अगर वो बचते हैं सेपरेट क्वेश्चन बनाने से तो यूनिवर्सल आएंगे, तो यूनिवर्सल क्वेश्चन अगर आएंगे तो क्वेश्चन का लेवल बहुत टफ नहीं रहेगा, तब फिर बेसिक लेवल का बनाएंगे वो लोग पेपर को, ठीक है। तो दोनों ही सिचुएशंस के लिए आप लोग तैयार रहेंगे, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करते हैं ये चीजें समझ में आ गई है होगी आप सभी को। अब एक और इंफॉर्मेशन मैं दे देता हूं आप सभी को।
एग्जामिनेशन से रिलेटेड NFL एग्जामिनेशन जो होगा ये आपका ऑफलाइन एग्जामिनेशन होगा, यानी कि ये होगा O M R based. O M R sheet पे आपको जा करके गोला भर करके आंसर देना है एग्जामिनेशन, एग्जामिनेशन जो देंगे आप, यानी कि ये एग्जामिनेशन होगा आप सभी का ऑफलाइन। क्या होगा? ऑफलाइन एग्जामिनेशन होंगे। ठीक है दोस्तों, HURL एग्जामिनेशन जो होगा ये होगा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, यानी कि सीबीटी एग्जामिनेशन होगा, और इसमें बेसिकली ये जो होगा ये होगा ऑनलाइन एग्जामिनेशन। ठीक है, अब बहुत ज्यादा कंफ्यूज नहीं होनी है, लेकिन अगर मेरा थोड़ा सा सजेशन मानेंगे और मेरा मन में क्या चल रहा है इस एग्जामिनेशन को लेकर के, अगर मैं थोड़ा बहुत अपना भावना को व्यक्त करूं तो ये कहना चाहूंगा कि सीबीटी एग्जामिनेशन जो हो रहे हैं कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में भी HURL में क्वेश्चन सेपरेट बनाए, क्योंकि ऑनलाइन में क्वेश्चन को प्रिंट करवाने का झमेला नहीं रहता है, तो इस तरह से। लेकिन दूसरे साइड यह भी चांसेस है कि आईओसीएल का ये ज्वाइंट वेंचर है, तो आईओसीएल वाले अभी जस्ट यूनिवर्सल पेपर लेकर के एग्जामिनेशन को कराए थे, जो वैकेंसीज लाई थी, तो HURL भी उसी का ज्वाइंट वेंचर है। तो अगर उस प्रीवियस ईयर के सिचुएशंस को देखकर ध्यान में रखें तो लगता है कि यूनिवर्सल पेपर बनाएंगे, लेकिन अगर एग्जामिनेशंस के ये देखते हैं, ऑनलाइन मोड देखते हैं, तो उस आधार पे लगता है कि सेपरेट भी ये लोग क्वेश्चन बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अल्टीमेटली बस मेरा वही बात याद रखिएगा, अगर आपका बैकग्राउंड B.SC है तो B.SC पे ज्यादा फोकस करना है, केमिस्ट्री पे, और अगर आपका बैकग्राउंड Chemical Engineering है, Chemical Engineering पे ज्यादा फोकस करनी है। ठीक है, तो इसका ऑनलाइन एग्जामिनेशन होंगे और इसका ऑफलाइन। तो ये तो हो गया पूरा टेक्निकल प्रिपरेशंस को लेकर के, यानी कि आपका टेक्निकल सेक्शंस का, जो कि आपका 100 मार्क्स के क्वेश्चन जो होंगे टेक्निकल सेक्शन से जो पूछे जाएंगे, इसका प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी के बारे में आप सभी ने देखा और समझा चीजों को एक एक करके। अब हम लोग बात कर लेते हैं नॉन टेक्निकल सेक्शन के बारे में कि नॉन टेक्निकल सेक्शंस का प्रिपरेशन हम लोग कैसे करेंगे। दोस्तों नॉन टेक जो पार्ट होता है इसको देखिएगा, यहीं पर जगह है तो यहाँ पर मैं लिख देता हूं। नॉन टेक्निकल पार्ट का प्रिपरेशन करने के लिए हमने जैसा कि बताया कि जनरल एप्टीट्यूड यानी कि मैथमेटिक्स भी रहता है, रीजनिंग के भी क्वेश्चंस रहते हैं, और आपका बेसिकली यहाँ पर जनरल इंग्लिश भी रहता है, और जनरल इंग्लिश के बाद GK, GK, GS, current affairs based question भी रहते हैं। सबका मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन हमने एक बार ऑलरेडी बता दिया है। 15 मार्क्स के जनरल एप्टीट्यूड, 15 मार्क्स के रीजनिंग, 15 यहाँ पे 10 मार्क्स के जनरल इंग्लिश, और यहाँ पर जीके जीएस के लिए 10 मार्क्स। अब इसके लिए मैं क्या रिसोर्सेस प्रोवाइड कर रहा हूं और उसको आपको कैसे यूज करनी है। देखिए दोस्तों, जनरल एप्टीट्यूड के लिए टोटल आई थिंक 8 से 9 लेक्चर जो है अपलोड किए गए हैं, तो 8 से 9 टॉप चैप्टर जो है पढ़ाए गए हैं अरिथमेटिक सेक्शन का, यानी कि percentage, ratio, proportion, simple interest, compound interest, ये सब के रिकॉर्डेड क्लासेस अवेलेबल हैं। उसको देख करके आप लोग प्रिपरेशन कर सकते हैं इस सेक्शन का। ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट का ऑलरेडी ये सेक्शन प्रिपेयर्ड होता है, क्योंकि वो लोग कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन ऑलरेडी कर रहे होते हैं। तो ये पार्ट तो मैक्सिमम लोगों का होता है प्रिपेयर। अगर आपका नहीं है तो आप जो है ये रिकॉर्डेड लेक्चर्स को देख सकते हैं जो कि नॉन टेक्निकल सेक्शंस में अपलोड की गई है, उसको आप लोग देख सकते हैं। रीजनिंग के क्वेश्चंस बहुत एडवांस लेवल के नहीं रहते हैं इस तरह के एग्जामिनेशंस में, बेसिक रहते हैं। तो जस्ट मैं प्रैक्टिस सेट के लिए अपलोड करूंगा सैंपल पेपर, उसको खाली सॉल्व कर लीजिएगा तो अलग-अलग टाइप के रीजनिंग के कवर हो जाएंगे। जनरल इंग्लिश के लिए जो है हमने बेसिकली एक ई बुक बनाई थी, या कह लीजिए उसको पीडीएफ कह लीजिए, वो भी अपलोड है हमारे SK TUTORIAL ऐप पर ही आपके कोर्स में। अगर आप देखेंगे तो इंग्लिश के आपको पीडीएफ मिल जाएंगे 125 या 100 समथिंग रूल का, वो बुक को आप लोग देख सकते हैं, वो सब इंपॉर्टेंट है। उसको अगर आप अच्छे से देख लेते हैं तो आपका इंग्लिश भी, जनरल इंग्लिश भी कवर हो जाएगा। उसमें एंटोनियम, सिनोनियम्स, एरर्स, एडम्स, फ्रेजेज सब कुछ है इस बुक में। तो जनरल इंग्लिश भी आपका 10 नंबर का यहाँ से कवर हो जाएगा, जो कि ऐप पर ही कोर्स में आपको मिल जाएंगे। इसके बाद जीके जीएस की अगर बात करूं तो इसका कोई syllabus तो दोस्तों इन जानते ही आप सभी लोग जानते हैं कि इसका syllabus जो है बहुत अथाह है, अनलिमिटेड है, इसको पढ़ के तो खत्म नहीं कर सकते हैं बहुत ज्यादा, ठीक है। तो इसको भगवान भरोसे रख सकते हैं। करंट अफेयर्स वाले सेक्शंस में 1 ईयर का करंट अफेयर्स आप लोग चाहें तो कर सकते हैं, अदरवाइज मैं जो है एग्जामिनेशन डेट जब आ जाएंगे तो कोशिश करूंगा कि एग्जामिनेशन डेट रिलीज होने के बाद एक 1 ईयर का एटलीस्ट करंट अफेयर्स के एमसीक्यू क्वेश्चंस का कंपाइल्ड करके पीडीएफ को अपलोड करूं। ये सिचुएशनल है, अगर सिचुएशन सब कुछ ओके रहा, सही रहा, आप लोगों की क्लासेस ठीक ढंग से चलते रहा तो डेफिनेटली मैं इसको अपलोड करवा दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करते हैं नॉन टेक्निकल सेक्शंस के भी सभी चीजें आप लोगों को समझ में आ गई होगी, किसी भी तरह का डाउट, क्वेश्चन, कंफ्यूजन नहीं रहे होंगे। अब अल्टीमेटली आज के इस क्लास का जो ये ओरिएंटेशन क्लास है, इसका बेसिकली समरी क्या है, इसका कंक्लूजन क्या है। कंक्लूजन यही है, आपको प्रिपरेशन करनी है बहुत अच्छे से। अगर आपका B.SC बैकग्राउंड है तो B.SC वाले सेक्शन पे ज्यादा फोकस करना है, उसमें भी केमिस्ट्री को ज्यादा ध्यान से समझना है, फोकस करना है। जब भी जो जो क्लासेस किसी भी किसी भी टॉपिक के कंप्लीट होंगे तो उस टॉपिक से related previous year question paper और इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चंस के भी एनालिसिस कराए जाएंगे। हर एक टॉपिक को कंप्लीट होने के बाद ये भी लाइव ही कराए जाएंगे, तो आप सभी के लिए ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर आपका बैकग्राउंड Chemical Engineering रहा है तो आप लोग आप लोग जो है केमिकल के साइड ही ज्यादा फोकस करेंगे और जो रिकॉर्डेड क्लासेस हैं उसको भी आप अच्छे से देखेंगे, प्रॉपर नोट्स बनाएंगे और जितना भी एमसीक्यू क्वेश्चंस आईओसीएल एग्जामिनेशंस वाला भी अपलोड की गई है उसको भी अच्छे से सॉल्व करेंगे उस टॉपिक का, जो टॉपिक को आप पढ़ेंगे, जिसका क्लासेस आप अटेंड करेंगे। ठीक है दोस्तों, दोनों ही बैच का दो ही दोनों ही बैकग्राउंड के क्लास टाइम को ऑलरेडी हमने शेयर कर दी है। आप सभी को क्या करना है, जिसको कहते हैं विद्यार्थी धर्म, वो धर्म आप लोगों का क्या है कि जो भी क्लासेस को आप करेंगे उसको प्रॉपर वे में प्रॉपर वे में अपना नोट्स बनाएंगे, ठीक है, क्योंकि यही नोट्स काम देगा आपको एग्जामिनेशंस के लास्ट मोमेंट में रिवीजन करने में, क्विक रिवीजन करने में, ठीक है।
इसको आप लोग बनाएंगे सिस्टमेटिक वे में और इसको डेली बेसिस पे रिवाइज करेंगे क्लासेस में आने से पहले, ठीक है। तो ये चीजें रहेगी, तो इसको आप लोग फॉलो कर सकते हैं। और ये चीजें अगर इतना आप लोग करते हैं तो एमसीक्यू और पीवाईक्यू जब हम लोग एनालिसिस करेंगे तो वहां पर आपको बेसिकली सहूलियत मिलेगी, इजी लगेगी सभी चीजें, ठीक है दोस्तों। प्रेम गुर्जर, राधे राधे गुरुजी, राधे राधे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों सभी चीजें आप लोगों को समझ में आ गई होगी। तो ये था टोटल ओवरऑल जो है ना यहाँ पर बेसिकली ये ओवरऑल स्ट्रेटेजी इस एग्जामिनेशंस का। तो और बहुत बच्चों का ये क्वेश्चन रहता है सर एग्जामिनेशंस कब तक हो जाएंगे। देखिए दोस्तों आइडियली जो टाइम रहता है ये सभी एग्जामिनेशंस के पैंतालीस से 45 से 60 दिन के बीच तक में एग्जामिनेशंस हो जाना चाहिए, ठीक है। आइडियली जनरली 45 से 60 दिन के बीच में एडमिट कार्ड ये लोग रिलीज कर देते हैं, चाहे वो HURL वाला हो या फिर NFL वाला हो, ठीक है। तो इसके लिए तैयार रहना है, इसीलिए हम लोग वॉर फुटिंग पे क्लासेस करने वाले हैं, बहुत तेजी से ज्यादा से ज्यादा कंटेंट को बेसिकली आप सभी के साथ डिलीवर करने वाले हैं। और आप लोग भी आरंभ है प्रचंड का, पूरा जोश के साथ जो है ना लग जाएंगे आप लोग प्रिपरेशंस में। ये 45 से 60 दिन जो है ना इधर उधर कुछ नहीं देखना है, ठीक है। यूट्यूब यूट्यूब एकदम बंद कर दीजिए अब, अब पूरा फुल्ली फोकस करना है कंटेंट के ऊपर। क्वालिटी कंटेंट मैं आप सभी को दे रहा हूं, इसको अच्छे से ईमानदारी से करिए। मैं अपना धर्म पूरा ईमानदारी से निभाऊंगा, ठीक है। आप भी अपना धर्म पूरा ईमानदारी से निभाइए। बाद में की एग्जामिनेशंस में रिजल्ट कैसा होगा वो बेसिकली छोड़ते हैं भगवान पे, ठीक है। एक गीता का बहुत अच्छा सा श्लोक है ना कि कर्म की कर्म करते चलो, फल की इच्छा नहीं रखो। बस वही करना है आपको। अभी फिलहाल ईमानदारी से आपको कर्म करना है। जैसे मैं करते चलूंगा, आप सभी को अच्छे से पढ़ाते चलूंगा, उसी तरह से आप लोग भी ईमानदारी पूर्वक मेहनत करते चलिएगा। मेरा भी एक सपना है कि आप सभी लोगों का जो तैयारी करने का बेसिकली ये सफर है, जो भी बच्चे जिस उम्मीद के साथ हमारे साथ जुड़ते हैं, हमारे बैच में जुड़ते हैं, मैं सोचता हूं कि सभी बच्चों का ये आखिरी बार बैच में जुड़ना हो। मतलब इस तरह से मैं पढ़ाऊं आप सभी को कि आप सभी का सिलेक्शन इस बार हो जाए। मतलब ये प्रिपरेशंस आपका गवर्नमेंट जॉब एग्जामिनेशंस प्रिपरेशंस का लास्ट जर्नी हो और जल्दी सिलेक्शंस लेकर के अपना लाइफ में आगे बढ़े। तो ऐसा तो मैं भी सोचता हूं, और एक सच्चा गुरु यही सोचता है कि उसका जो बेसिकली शिष्य है या उसका जो स्टूडेंट है वो जल्द से जल्द सफलता पा ले। तो दोस्तों यही सपना है कि जितने भी बच्चे हमारे बैच में जुड़े जल्द से जल्द उनको सफलता मिले। तो जितने भी बातों को हमने बताया है इसको आप प्रॉपर वे में इंप्लीमेंट करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। ओरिएंटेशन क्लास सभी के लिए इंपॉर्टेंट था। अगर कोई बच्चा बिना ओरिएंटेशन क्लास देखे चले जाता है सीधा वीडियो लेक्चर्स देखने के लिए, तो फिर वहां पर दिक्कत होगी उसको, ठीक है।
तो ये क्लासेस सभी को देखने चाहिए। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सभी चीजें समझ में आ गई होगी। किसी भी तरह का डाउट, क्वेश्चन, कंफ्यूजन अगर रहता है आप सभी को तो आप लोग जो है चैट सेक्शंस में लिख करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो फोकस करना है आपको अपने अपने एजुकेशनल बैकग्राउंड के कंटेंट पे। तो इसी विचार के साथ रखते हैं आज के इस सेशन में बस इतना ही। मिलेंगे बहुत जल्द ही अगले एपिसोड में। कल से आप सभी के क्लासेस रेगुलर बेसिस पे स्टार्ट हो रहे हैं और टाइमिंग हमने आप सभी को बता ही दिया है आपके अपने अपने बैच का क्या क्या टाइमिंग रहने वाला है। तो जुड़ जाइएगा अपने अपने टाइमिंग पे, जो जो टाइमिंग दी गई है, ठीक है दोस्तों। तो रखते हैं आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। मिलेंगे बहुत जल्द ही अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।